Welcome back students, एक बार फिर से आप लोगों का kanak classes पर स्वागत है। ध्यान दीजिए, आज हम लोग कक्षा 5 नैतिक शिक्षा के पाठ 11 स्वाध्याय, इस पाठ के EXERCISE को समझने का कोशिश करेंगे। देखिए, इस पाठ में पहला जो प्रश्न है वह है स्वाध्याय क्या है। तो जब ये पाठ आपको पढ़ाया गया था तो उसमें सब कुछ एक्सप्लेन किया गया है। देखिए, स्वाध्याय का मतलब वेद, उपनिषद, गीता, सत्यार्थ प्रकाश आदि सदग्रंथों का प्रतिदिन पढ़ना और उन पर विचार करना ही स्वाध्याय कहलाता है। इन जो भी हमारे ज्ञान से भरी हुई बुक्स हैं, पुस्तकें हैं, उनका अध्ययन करना, जिनमें से कुछ का नाम यहाँ लिया गया है, वेद, उपनिषद, गीता, सत्यार्थ प्रकाश, इन सदग्रंथों का अगर हम प्रतिदिन पढ़ते हैं और उन पर विचार करते हैं तो इसी को स्वाध्याय कहा जाता है। अगला प्रश्न है, महात्मा हंसराज जी क्यों घबरा गए? ऐसा क्या हुआ था कि महात्मा हंसराज जी घबरा गए भाई? उत्तर, जब हंसराज जी के बड़े भाई मुल्कराज जी उनसे किसी बात पर अप्रसन्न हो गए और उन्हें मासिक सहायता देना भी बंद कर दिया, तब उनकी आर्थिक दशा दयनीय हो गई। उस समय समाचार पत्रों में भी उनके विरुद्ध लेख छप रहे थे। ऐसी परिस्थिति में वे घबरा गए। देखिए, आपको मालूम होगा पिछले क्लासेज में भी आप लोगों ने हंसराज जी के बारे में कुछ स्टडी किया होगा। इनके बड़े भाई का नाम मुल्कराज था और हंसराज जी अवैतनिक डीएवी की सेवा करते थे। तो इनके बड़े भाई ने अपने वेतन का कुछ हिस्सा इनके जीविकोपार्जन के लिए देना शुरू कर दिया था, लेकिन किसी बात पर इनके भाई साहब नाराज़ हो गए थे और ये मासिक सहायता देना बंद कर दिए। और उसी दौरान क्या हो रहा था कि भाई समाचार पत्रों में भी, न्यूज़पेपर्स में भी इनके खिलाफ लेख छप रहे थे, तो इसी स्थिति में ये घबरा गए थे। अगला प्रश्न, प्रश्न 3, गीता पुस्तक की किस पंक्ति को पढ़कर उनकी घबराहट दूर हुई? गीता पुस्तक जब उन्होंने पढ़ा तो उसमें एक पंक्ति उन्होंने देखा, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, अर्थात तुम्हारा अधिकार कर्म पर ही है, फलों पर बिल्कुल नहीं। यानी हम लोगों को सिर्फ अपना कर्म करना चाहिए, उसके फल की चिंता नहीं करनी चाहिए। गीता पुस्तक की इसी पंक्ति को पढ़कर हंसराज जी की घबराहट दूर हुई। अगला प्रश्न देखिए, अपने आप को पढ़ने का क्या अभिप्राय है?
अपने आप को पढ़ने का अभिप्राय स्वयं का मूल्यांकन करना है। अपने आचरण, अपने व्यवहार आदि के बारे में विचार करना कि मैं कितना सही हूँ या गलत, यही अपने आप को पढ़ना है। देखिए, अपने आप को पढ़ने का मतलब यह है कि हम अपने गुण और दोष को अध्ययन करें। हम ये अपने आप को विचार करके देखें कि हम जो कर्म कर रहे हैं वो सही है या गलत। इसी को कहते हैं अपने आप को पढ़ना। इस तरह से इस पाठ के सारे प्रश्नों का उत्तर यहाँ आपके सामने मैंने पढ़कर सुना दिया है। यह वीडियो भी उपलब्ध है, तो आप अपने पाठ को लिख सकते हैं अपनी कॉपी में। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद। Thank you.